गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक है बच्चों, जो कि इंटरमीडिएट बोर्ड के छात्रों को ये डेरिवेशन पूरा पूछा जाता है तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है बच्चों, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बोर्ड के जो छात्र हैं उनके लिए इसका डेरिवेशन पूछा जाता है बच्चों। तो लिए चलते हैं टॉपिक की ओर। पतले lens द्वारा प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र, और इसको LENS MAKER FORMULA भी कहते हैं बच्चों। LENS MAKER SUTRA, formula for refraction through a thin lens. पतले lens के लिए अपवर्तन का सूत्र निकालना है, इस संदर्भ में भी पूछा जा सकता है बच्चों। और आपको ये भी पूछा जाता है कि ए, फोकस दूरी का, lens की फोकस दूरी का सूत्र निकालो, वो पूछा जा सकता है। और ये भी कह सकता है कि LENS MAKER FORMULA को डिराइव करो। ठीक है बच्चों, तो प्यारे बच्चों, ये डेरिवेशन जो है दो तरीके से आपको पूछा जाता है। लेकिन यदि आपको ये पूछा जाता है कि पतले lens द्वारा प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र निकालो या LENS MAKER FORMULA निकालो, तो आप किसी भी विधि से का प्रयोग कर सकते हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों, इसमें दो स्थितियां बनती हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, पहली स्थिति है जब lens के दोनों ओर माध्यम समान हैं। जब lens के दोनों ओर दोनों ओर माध्यम समान है। ठीक है बच्चों, अर्थात हवा में lens रखा हुआ है बच्चों। ठीक है बच्चों, दूसरा है बच्चों, जब lens के दोनों ओर माध्यम भिन्न हो। जब lens के दोनों ओर दोनों ओर माध्यम भिन्न हो। ठीक है बच्चों, एक ओर मान लीजिए हवा है और दूसरी ओर पानी है बच्चों। ठीक है, तो बच्चों हम जो आपको बता रहे हैं ये डेरिवेशन, पहला जो डेरिवेशन बता रहे हैं वो है जब जब lens के जब lens के दोनों ओर माध्यम समान हो। ठीक है बच्चों, ये डेरिवेशन आपको बता रहे हैं। When medium, when medium, when medium is same, is same on both sides, on both sides of the lens. ठीक है बच्चों, हम आपको बता रहे हैं कि lens के दोनों ओर माध्यम समान है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आपको सीधे लिए चलते हैं इस lens में। ये दिखाई दे रहा है बच्चों आपको lens, ये देखिए बच्चों, ठीक है, ये आपको lens दिखाई दे रहा है बच्चों, ये देखिए। अब प्यारे बच्चों थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, जो मैं इसमें बोलूँगा तो बच्चों मैंने उसको लिखना नहीं है, मैंने डेरिवेशन करना है, मान करना है बच्चों। एक पतला lens एल है, ठीक है बच्चों, वो वायु में रखा गया है बच्चों, ठीक है। और थोड़ी देर के लिए मान देते हैं बच्चों कि पहले हम lens पतला है तो बाद में हम ये इसकी मोटाई, इसकी मोटाई को माना हमने टी मान रखा है बच्चों, बाद में हम पतला lens के लिए इसको नगण्य कर लेंगे, उपेक्षणीय कर लेंगे बच्चों। इस ये lens कैसा है बच्चों, lens कैसा है बच्चों, किसके लिए निकाल लें हम, उत्तल है, ये उत्तल lens है बच्चों। ये देखिए, इस lens के दोनों पृष्ठ, एक वक्र पृष्ठ ये है, उसका जो है ध्रुव यहाँ पर देखिए P1 है, और दूसरा वक्र पृष्ठ जो है ये है बच्चों, उसका ध्रुव क्या है, P2 है। ठीक है बच्चों, तो हम क्या करते हैं बच्चों, एक बिंदुवत वस्तु जो O है, इसको जो पहला वक्र पृष्ठ है उसके ध्रुव P1 से U दूरी पर रखते हैं बच्चों, U दूरी पर इसको हम रखते हैं। तो बच्चों इस O वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो दूसरे पृष्ठ के सामने I डैश पर बनता है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों हमने पृष्ठ को इसके सामने, इस पृष्ठ के सामने वस्तु रखा है, तो वस्तु की दूरी भी इसी पृष्ठ से लिया है, और प्रतिबिंब की दूरी ये देखो बच्चों, इसी P1 से हम प्रतिबिंब की दूरी भी लेंगे बच्चों। ये देखिए, तो इस पृष्ठ से वस्तु की दूरी u हो गई और इस पृष्ठ से प्रतिबिंब की दूरी कितनी होगी बच्चों, v डैश हो गई। ठीक है, तो बच्चों अपवर्तन का जो सूत्र है, अपवर्तन का सूत्र मैंने आपको बता रखा है बच्चों। तो अपवर्तन का गोली पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र, अपवर्तन का जो सूत्र बता रखा है बच्चों, आता है आपको N upon V minus one upon U बराबर N minus one upon R. ठीक है बच्चों, ये अपवर्तन का सूत्र है बच्चों। गोलीय पृष्ठों के लिए अपवर्तन का ये क्या है बच्चों, फॉर्मूला है। अब देखिए बच्चों, ये जो lens है इससे इसकी पहले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या आर वन है, इधर आर वन है, और दूसरी पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या क्या है, आर टू। आर वन क्या है, आर वन क्या है, पहले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या। ठीक है बच्चों, और आर टू है दूसरे पृष्ठ की, दूसरे पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या। ठीक है बच्चों, इस समय हमने कौन सा पृष्ठ ले, ले रखा है बच्चों, पहला पृष्ठ ले रखा है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, इस फॉर्मूले के अनुसार पहले पृष्ठ के लिए क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर एन, एन का मतलब है हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। ठीक है बच्चों, जो यहाँ पर एन है, मैं यहाँ पर लिख दूं बच्चों, जो यहाँ पर एन है, ये जो एन है ये वास्तव में क्या है बच्चों, हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। तो बच्चों मैंने उसको सीधे सीधे क्या लिख दिया बच्चों, यहाँ पे एन लिख दिया बच्चों। तो इस फॉर्मूले के अनुसार क्या हो जाएगा बच्चों, एन अपॉन वस्तु कितनी दूरी पर है, वस्तु कितनी दूरी पर है यू, प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनना है वी डैश, तो v की जगह क्या आ जाएगा, v dash minus one upon U बराबर एन माइनस वन अपॉन पहले पृष्ठ के लिए आर वन, इक्वेशन नंबर वन। ये देखिए बच्चों, प्यारे बच्चों, अब क्या होगा, इस पहले पृष्ठ ने इस ओ का प्रतिबिंब आई डैश पर बना दिया है। अब दूसरे पृष्ठ के लिए ये आई डैश आभासी वस्तु का काम करेगा, ये वस्तु का काम करेगा, और इसका अंतिम प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा बच्चों, आई पर बनेगा। अब हमें दूसरे पृष्ठ से ही दूरियां लेनी है बच्चों, दूसरे पृष्ठ से ही दूरियां लेनी है। ये आई डैश किसका काम कर रहा है बच्चों, किसका काम कर रहा है बच्चों, आभासी वस्तु का काम कर रहा है। इसकी दूरी इस पृष्ठ से कितनी हो जाएगी बच्चों, ये पूरी दूरी कितनी है बच्चों, भी डैश, और ये मोटाई कितनी है बच्चों, मोटाई कितनी है बच्चों, टी। तो इसको हम इसमें से कम कर देंगे बच्चों, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, वी डैश माइनस टी, ये दूरी वी डैश माइनस टी हो जाएगी इस पृष्ठ से।
और यहाँ पर जो है ये देखो बच्चों, और वस्तु की दूरी कितनी मानी है बच्चों, वस्तु की दूरी कितनी मानी है, प्रतिबिंब की दूरी कितनी मानी है बच्चों, भी ये लिखा रखा है बच्चों मैंने, भी है। तो अब बताओ दूसरे पृष्ठ के लिए क्या होगा, पहले पृष्ठ के लिए हवा से, हवा से कहाँ जाएगा, कांच में जाएगा। दूसरे पृष्ठ के लिए कांच से कहाँ जाएगा, हवा में जाएगा। तो n की जगह पे कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ देखिए बच्चों, जो एन जी ए जो मैं निकालूंगा वो क्या हो जाएगा बच्चों, एक बटे एन ए जी हो जाएगा। और इसको मैंने एन ए जी को, एन ए जी को क्या लिखा बच्चों, एन लिखा है। तो दूसरे पृष्ठ के लिए बच्चों एन की जगह पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, वन अपॉन एन लिखेंगे बच्चों। ये यहाँ पर क्लियर हो जाना चाहिए बच्चों। तो दूसरे पृष्ठ के लिए ये फॉर्मूला लगाओ, एन अपॉन भी, एन की जगह पे वन अपॉन एन आ जाएगा, अपॉन भी, प्रतिबिंब कितने पे बना बच्चों, कितने पे बना, भी पे, one upon N upon V minus one upon U, वस्तु कितनी दूरी पर है बच्चों, V dash minus T, V dash minus T equal to N की जगह पे वो एक बटे N minus one, R one की जगह पे आर टू आ जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, ठीक है। अब आपको lens भी दिखाई दे रहा है। तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये कितना हो जाएगा, one upon N V, one upon N V minus one upon V dash minus T equal to, यहाँ पर इस वन इसका एलसीएम ले लेंगे एन, ये एन एलसीएम ले लिया, एन का भाग एन में एक बार गया, वन माइनस एन, और ये आर टू कहाँ चला जाएगा, इसके बटे में चला जाएगा बच्चों। अब प्यारे बच्चों इस इक्वेशन टू को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एन से। एन से मल्टीप्लाई करने से एन कैंसिल हो जाएगा बच्चों, ठीक है, ये एन सब जगह कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण दो को, समीकरण दो को एन से गुणा करने पर, एन से क्या कर देंगे बच्चों, गुणा कर देंगे बच्चों। तो बच्चों बहुत धीरे धीरे मैं कर रहा हूं यहाँ पे। तो कितना हो जाएगा, N upon N V minus N upon V dash minus T equal to N into one minus N by N into R two. ठीक है ना बच्चों, इतना हो जाएगा ना बच्चों। एन से एन कैंसिल, एन से एन कैंसिल हो गया बच्चों। ठीक है ना बच्चों, तो कितना आ गया बच्चों, one upon V minus N upon V dash minus T equal to, यहाँ पर, यहाँ पर बच्चों देखो यहाँ एन माइनस वन आया है ना, और यहाँ वन माइनस एन आ गया ना बच्चों, तो माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन ले लो तो कितना हो गया N minus one upon R two. ये देखिए बच्चों, अब हम जो है यहाँ पर टी को उपेक्षणीय कर देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, पतले lens के लिए, पतले lens के लिए टी उपेक्षणीय है, नेग्लिजिबल है, उपेक्षणीय है। जब ये उपेक्षणीय है बच्चों तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस टी को छोड़ देंगे बच्चों। तो कितना आ गया बच्चों, one upon V minus N upon V dash is equal to minus N minus one upon R two. प्यारे बच्चों, इक्वेशन नंबर वन आप देख रहे होंगे, इक्वेशन नंबर थ्री भी आप देख रहे होंगे। ये देखिए बच्चों, इक्वेशन वन और इक्वेशन थ्री को आप देख रहे हैं। हम इक्वेशन वन और इक्वेशन थ्री को जोड़ देंगे। ठीक है बच्चों, इक्वेशन वन और थ्री को जोड़ देंगे। जोड़ो बच्चों, इसको जोड़ना है और इसको जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे, बाएं बाएं पक्ष और दाएं बाएं पक्ष जुड़ जाएंगे। ध्यान से देखो बच्चों, इसका बायां पक्ष कितना है, एन अपॉन, ये देखिए मैं थोड़ा ऊपर करता हूं बच्चों, ये देखिए, ये देखो कितना है, ये देखो N upon V dash minus one upon U. ये देखिए इसका बायां पक्ष कितना है बच्चों, plus one upon V minus N upon V dash. ये देखिए बच्चों, अब यहाँ पर, यहाँ पर जो है बच्चों N minus one upon N minus one यहाँ भी कॉमन है और एन माइनस वन यहाँ भी कॉमन है, तो कितना कॉमन ले लिया बच्चों, एन माइनस वन कॉमन लिया तो यहाँ कितना बचा बच्चों, एक बटे आर वन, एक बटे आर वन, और यहाँ कितना बचा बच्चों, माइनस एक बटे आर टू, माइनस एक बटे आर टू, ये आपका बच गया। ठीक है बच्चों, अब प्यारे बच्चों N upon V dash, N upon V dash cut गया बच्चों। अब यहाँ पर हमारा फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों, वन अपॉन भी पहले लिख दिया, one upon V minus one upon U बराबर कितना आ गया, एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, मान लीजिए जो है बच्चों ये इक्वेशन नंबर चार है, इक्वेशन नंबर कितना है, चार है। अब हमारे पास एक कंडीशन है बच्चों, जब वस्तु अनंत पर होती है, जब वस्तु अनंत पर होती है तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर, द्वितीय फोकस पे बनता है बच्चों। ठीक है, इस इक्वेशन में ये देखिए बच्चों, इस इक्वेशन में रखिए बच्चों, ये देखिए ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन में रखिए बच्चों वन अपॉन भी, यहां पर लिख रहा हूं बच्चों वन अपॉन भी, भी की जगह क्या हो गया बच्चों, एफ, ये देखो ये एफ हो गया, minus one upon U, U U कितना हो गया, इन्फिनिटी, बराबर कितना हो गया बच्चों, एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, तो वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो गया, तो फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों, वन अपॉन एफ बराबर एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। और प्यारे बच्चों यही आपका LENS MAKER FORMULA हो गया। मैं इसको यहाँ पे मार्क कर देता हूँ बच्चों। ठीक है बच्चों, ये क्या हो गया, LENS MAKER FORMULA हो गया बच्चों। तो अब जो है बच्चों आपने फोकस दूरी भी निकालनी है तो आप किस प्रकार से यहाँ पे निकालेंगे बता रहा हूँ बच्चों। ठीक है बच्चों, यहाँ देखिए, इधर देखिए बच्चों, इस इक्वेशन को देखिए और इस इक्वेशन को देखिए, ये देखो दाएं दाएं पक्ष क्या है बच्चों, इस इक्वेशन का दायां पक्ष एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू है, इसका दायां पक्ष भी क्या है, एन माइनस वन एक बटे आर वन अपॉन एक बटे आर टू है। ठीक है बच्चों, ये माना इक्वेशन पाँच है बच्चों। इक्वेशन चार और पाँच के दाएं पक्ष बराबर हैं। ठीक है बच्चों, तो बाएं पक्ष भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो एक बटे एफ बराबर कितना आ गया बच्चों, एक बटे एफ बराबर कितना आ गया, ये जो एक बटे एफ बराबर one upon V minus one upon U, और ये lens की फोकस दूरी का सूत्र है, वन अपॉन भी minus one upon U. और ये lens की फोकस दूरी का सूत्र हो गया, पतले lens के लिए फोकस दूरी का सूत्र हो गया। और ये फोकस दूरी का सूत्र भी है और अपवर्तन का सूत्र भी है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, हमने पूरी कोशिश की है बच्चों कि आपको जो है केवल जो है एक पेज में ही बताया जाए और आपको lens भी आपके सामने ही दिखाई दे बच्चों। तो प्यारे बच्चों, ये कौन सा डेरिवेशन है बताया मैंने आपको, LENS MAKER FORMULA, जबकि lens के दोनों ओर माध्यम क्या है, समान है। तो प्यारे बच्चों, आप जो है इसी प्रकार से glow of physics पर बने रहें और इसके बाद जो है मिलते हैं अगली वीडियो। तब तक जो है आप अपना ख्याल रखें। पुनः जो है channel पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।